हेलो फ्रेंड्स, हाय। आज स्पेशल केक बना रही हूँ जो आटे का है, बिल्कुल अलग हटके है और आसान तरीके से। तो ये ड्राई फ्रूट्स, नट्स मैंने चॉप कर लिए हैं। आपके पास फ्रेश फ्रूट हो तो वो डाल सकते हैं, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने पैन लिया है, उसमें कोई ऑयल या बटर नहीं लगाया है। मेरे पास ऑरेंज जूस था, आपके पास जो भी जूस हो आप यूज कर सकते हैं। मैंने एक गिलास जूस डाला है और इसको इस तरीके से पकाएंगे। हमने पहले से भिगो के नहीं रखे हैं, अक्सर हम भूल जाते हैं, ध्यान नहीं रहता है। तो जब भी तुरंत बनाना हो तो आप इस तरीके से आप बना सकते हैं। इससे क्या होगा, जूस पूरी तरह से नट्स और हमारे जो ड्राई फ्रूट्स थे उसमें पूरी तरह से सोक कर लेगा और सॉफ्ट हो जाएंगे, तो आपको खाने में हार्ड नहीं लगेगा। अब मैं चीनी ले रही हूँ, चीनी का पाउडर नहीं ले रही हूँ, साबुत चीनी ले रहे हैं जो कैरमलाइज कर रहे हैं। तो इस तरीके से बिना पानी डाले मैंने इस तरह से थोड़ा सा जलाएंगे इस चीनी को ताकि अच्छी खुशबू आए, देखने में केक का कलर बहुत अच्छा आए। आटे का केक है, बहुत अच्छा बनेगा। तो इस तरीके से चलाते जाएं धीमी धीमी फ्लेम पे, इस तरीके धीरे धीरे सब पूरी तरह से दाने जब तक मेल्ट नहीं हो जाते तब तक आप चलाते रहें। इसका कलर ब्राउन हो जाए तब आप रुक जाएं और देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ये देखिए ये कलर आ जाए। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी और गैस बंद कर दें ताकि आप जले ना, थोड़ा सावधानी से डालें। अब हम इसको चला के अब जो हमारे जो कुक किए हुए ड्राई फ्रूट्स रखे हैं ना, जो ठंडे हो गए हैं अब, अब उसमें ये हम शुगर सिरप डाल देंगे। अब लेते हैं आधा कप हम कर्ड और गरम कुनकुना दूध ले लेंगे एक कप इन सभी, और आधा चम्मच हमने मेल्टेड बटर ले लो या फिर आप ऑयल ले लें। ऑयल बस मस्टर्ड ऑयल ना लें और जिसमें तेज़ स्मेल आती है, आप सनफ्लावर या सोयाबीन का ऑयल ले सकते हैं। तो इस तरीके से तीनों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें हमने मिला दिया है, अच्छे से चला दें। ये पूरी तरह से ठंडा हो रखा है सभी सामान। अब हम छन्नी से एक कप मैंने आटा लिया है, जिसकी हम रोटी बनाते हैं, चपातियाँ बनाते हैं, वो वाला आटा लिया है। मैदा का हम यूज नहीं कर रहे हैं। तो आटा छान लिया है। अब आधा कप हमने मिल्क पाउडर डाला है, उसको भी छान लें ताकि कोई लम्स ना रह जाए। इस तरीके से आप क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा यूज करें।
अब डालेंगे इसमें हम सोडा, आधा चम्मच सोडा, एक चम्मच बेकिंग पाउडर और अच्छे स्वाद के लिए और हम डालेंगे ये सिनेमन, जिसको बोलते हैं दालचीनी। दालचीनी पाउडर डाल देंगे, जिंजर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और वेनिला एसेंस। आपके पास अगर वेनिला हो तो वेनिला डाल दें, नहीं तो मिक्स फ्रूट एसेंस भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि सभी इसमें मिक्स फ्रूट पड़े हुए हैं, इसलिए अच्छे से मिला लें इसको। अगर आपको ज़्यादा थिक लग रहा है तो दूध का और यूज कर सकते हैं, दूध और डाल लें आप। इस तरीके से जो कंसिस्टेंसी है इस तरीके से रहे, फ्री फ्लोइंग, आराम से गिरे वो।
किसी में भी आप बना सकते हैं।
बहुत आसान है, हर कोई बना सकता है, खाने में बहुत स्वाद बनेगा, तो ज़रूर बनाएं।
और तुरंत ये बन जाता है, देखो कितना आसान है। और इसे एल्युमिनियम फॉइल से ढक दें और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
इस क्रिसमस आप कढ़ाई में बनाएं, पैन में बनाएं, किसी में भी बनाएं, बहुत आसानी से बनेगा।
आप बताएँ कमेंट करके कैसा लगा आपको।
आज माइक्रोवेव में बनाएं। मेरा केक बहुत ही स्पॉन्जी बना हुआ है, देखिए अभी कट करेंगे आप देखना तो बहुत अच्छा लगेगा। देखिए फूला भी है, काफ़ी अच्छा बना है देखने में भी और खाने में भी। इस तरीके से आप बनाइए और मुझे बताइए कैसा लगा, ताकि मैं और भी वीडियोज बना सकूं। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक और शेयर करिए अगर अच्छा लगे तो। देखने के लिए thank you, bye bye, happy Christmas.